हेलो एवरिवन, आज हम जिस नोवल को डिसकस करने वाले है, उसका नाम है The Adventures of Huckleberry Finn इसे लिखा है Mark Twain ने और इसे पब्लिश किया गया था UK में 1884 में और US में 1885 में इस नोवल की सेटिंग रखी गई है St. Petersburg, Missouri नाम के एक fictional टाउन में जो की Mississippi River के ही along है तो सबसे पहले हम इस नोवल के characters देख लेते हैं तो जो first character है वो है Tom Sawyer तो यह जो Tom Sawyer है यह जो भी town के local boys है उन सबका leader है दरसल यह जो नोवल है The Adventures of Huckleberry Finn वो Mark Twain की ही इससे पहली लिखी हुई novel जिसका नाम था The Adventures of Tom Sawyer यह उसकी direct sequel है यानि कि The Adventure of Tom Sawyer वो novel है उसके बाद की जो direct story है direct sequel इस novel की है यह novel उस novel की direct sequel है तो उसी novel में हमें हक और Tom जो है जो first novel है उसी में ही हम इन दोनों से introduce करा दिया जाता है और इन दोनों की friendship के बारे में भी हमें उसी novel में पता चल जाता है और जो इस novel है The Adventures of Huckleberry Finn इस novel में जो दो major character है वो है हक और Jim तो हक और Jim की जो adventurous journey है उसी पर ही यह novel based है और उसी पर ही इस novel का नाम भी रखा गया है तो हक जो है वो 13 year old है और इस novel का protagonist है साथ ही वो narrator भी है यानि कि इस novel की जो भी story है वो हक अपनी ही जबान से narrate करता है वो खुदी narrator है इस novel का तो उसके बाद हम इस novel के जो character है उन देखते हैं तो पैप फिन को पैप फिन हक का father है वो खुद इलिटरिट है ही साथ ही वो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि हक भी पड़े लिखे और civilized बने वो एक drunkard है और हक को मारता पीटता है और वो हक के पैसे पर कबजा करना चाहता है उसके बाद है वीडो डगलस और मिस वाटसन वीडो डगलस और मिस वाटसन दोनों sisters है और दोनों ही हक को करते हैं और एक civilized life देना चाहते हैं दोनों चाहते हैं कि हक पड़े लिखे एक civilized man बने मिस वाटसन जो है वो अन्मेरीड है और काफी ज्यादा strict है जो की हक को बिल्कुल भी पसंद नहीं है और उसके बाद जो है वो है भी जर्ज थैचर के ऊपर ही है तो अब जो इस नावल में और भी जो करेक्टर आते हैं एक तो जीमी ही हो गया तो जीम मिस वाटसन का slave है ब्लैक है वो एक black man है और मिस वाटसन के लिए slavery करता है और उसके बाद जो करेक्टर आते हैं वो है बिजवाटर बताता है दोनों अपने आपको किंग बताते हैं लेकिन होते दोनों फ्रॉड हैं और उसके बाद आते हैं दे ग्रेंजे फोर्ट और दीजए फेमनी है इन दोनों के बारे में भी हमें इस नावल में आगे पता चलेगा उसके बाद है Silas and Sally Phelps, यह जो दोनों है, वो Tom के Uncle and Aunt है, और जो Aunt Polly है, वो भी Tom की ही Aunt है, और ये जो Sally और Polly, ये दोनों sisters हैं, ओके, तो इस novel में जो Huckleberry Finn है, उसी का नाम Short में हक है, तो फिर पूरे novel में हम पूरा नाम नहीं लेंगे, बलकि उसको हक नाम से ही बुलाएंगे, तो आगे हम स्टोरी देखते हैं इस novel की, तो स्टोरी शुरू होती है, सेंट पीटर्सबग मिसूरी से ही जहां पे इस novel की setting रखी गई है, तो novel जो है, जो इसकी first novel है, वहीं से ही शुरू होते आ रही है, कि हक और टॉम जो है, वो दोनों दोस्त है, उन दोनों को जो मनी मिल है, उसको जो है, सेफगार्ड करने की जिम्मेदारी, जज थैचर को दे दी जाती है, मिस वाटसन और वीडो डगलस मिलके हक की responsibility ले लेते हैं, कि उसको एक civilized life देंगे, लेकिन हको बिल्कुल भी civilized life नहीं चाहिए, उसको civilized society के जो norms traditions है, उनको बिल्कुल भी follow करना पसंद नहीं है, उसे बिल्कुल भी पसंदी नहीं है, civilized life वो उससे आजादी चाहता है, और अपनी ही free will में, अपनी own will से एक adventurous life जीना चाहता है, इसलिए ही वो Tom की गैंग में भी शामिल होता है, तो जो इस जो novel की major story शुरू होती है, पैप फिन की entry से, तो जो पैप फिन है, जैस जाता है, इलिनॉइस नाम की जगा पे, यह मिसे सी पेरिवर के ही किनारे पर एक टाउन है, और वो क्या करता है, इलिनॉइस नाम जगा के, जो जंगल है, उसके बीच ओ बीच, एक सुनसान से जगा पे ले जाके, हक को महां पे कैद करके रख देता है, तो वो उसे बहुत ह स्वाइब करते हैं वह उसको जब करता है सान होता है शारो पर अपनी जर्णी शुरू कर देता है तो वह सीधे जातक कर पहुंचता है जैक्सन आइलेंड पर और वहां पर ही यह जिम से भी मिलता है तो उसे पता चल जाता है कि भी जिम जो है वो तो एकरनवे स्लेव है वहां से मिस वाटसन का स्लेव था भाग गया दरसल जिम ने मिस जो है जिम को और भी जादा ब्रूटल ओनर के पास बेचना चाह रही है तो इसलिए यह सब सुनके वहां से भाग जाता है और वह एक काईरो नाम के फ्री स्टेट में पहुंचना चाहता है ताकि वहां पर पहुंचकर अपनी फ्यूचर फैमिली यानिकि जो फ्यूचर में अपनी और अपनी फैमिली की फ्यूचर फैमिली की फ्रीडम को खरीच सके हम तो जो हक जो है वो तो शुरू शुरू में जो है जिम की मदद करने से थोड़ी सी हैजिटेट करता है क्योंकि हक वाइट था जिम ब्लैक था हक तो सबसे पहले अपने आपको सुपीरियर समझत और तो यह गलत काम है उनके अनुसार तो इसलिए वह थोड़ा सा हेजिटेट करता है दोनुं अच्छे दोस्त बन जाते हैं और अपनी जरनी शूरू करते हैं। मिलता है और उसे रख लेता है और आगे पे एक floating house भी मिलता है तो वह क्या करता है उसके अंदर जाते हैं जितना भी समानोमान होता है उसको लूट लेते हैं और जिम को पे एक डड़ बोडी भी दिखाई देती है तो जब ड़ेड बोडी देखते हैं वह और किसी की नहीं बल वो यह अच्छा ही सोचता है वो सोचता है हग देखके डरवर जाएगा इसलिए वह उसे महां से लेकर चला जाता है अब आगे अपने जर्नी के दौरान वो क्या करते हैं एक टाउन पर रुखते हैं हग जो है लड़कियों की जैसे गर्ल की जैसे ड्रेस अप करता है और दोन बहुता है जो हग है उसके मर्डर के सस्पेक्ट जीम को माना जा रहा है क्यूंकि एक भाग चुका है रनवे सलेव है तो इसलिए उन्हें लग राए कि जीम्नेश को मार रहा है और भाग गया है इसलिए जीम के ऊपर कैश प्राइस रख दिया गया है थ्याया जो भी जिम को पकड़वाएगा उसे कैश प्राइज मिलेगा और पुलिस चारो तरफ जिम को ढूंड रही है तो यह सब सुनके दोनों फटा-फट से वहां से राफ्ट लेके निकल लेते हैं और दोनों भाग जाते हैं तो अब उसके बाद क्या होता है फिर रिवर में एक थीव्ष की बोट मिलती है तो वहां से भी सब कुछ लूट के भागता है और बाभता पर दरसले उनकोर रस्ते में जो है जो भी मिलता है वह सब कुछ लूट ते वएं निकलता है पर आगे क्या होता है फॉग में वो दोनों अलग हो जाते बाट लग हो जाता है और जब वो दोनों वापिस मिलते यहें तो हग जीम कआ थोड़ा सा मजाख बनाता बनाता है वह वह जीम को कहाता है कि तुमestroyt यह सब चतन नहीं है हो जोरु शोरु में से माफी मागता है अपनी इस गलती के लिए अब आगे क्या होता है आगे इक स्टीम बोट से टकरा कर उनकी राफ जाए वो टूट जाती है खराब हो जाती है तो इसलिए जो केंट की नाम के टाउन में दोनों रुख जाते हैं जी राफ को रिपेर करता है और हक को जो इस ही एक चर्च पर जाते थे दोनों यह की सेम चर्च में जाते थे तो उहां पर जो ग्रेंजर फोर्ड फैमिली की जो डॉटर है वो शिफट संव फैमिली के संद के साथ भाग जाती है तो इसलिए दोनों एक दूसरे के बिल्कुल खून के प्यासे हो जाते है और इतने इस धूथा है और वहाल जाता है इस वाइलेंस में Petco बेस जो फिरस में अदीन हैं चोपा समय जाता है उन चुंदा फोर्ड़स बंप के तो तो एक ब्रक्राइं करता है लेकिन वह तो formul जगह देते से आप करने हो प्रोड करने कि ञें जाते लेकिन वह फोर्ड यह प्लु और हग को परिशान भी करते हैं बहुत जादा अब आगे क्या होता है वो टाउन पर रुखते हैं जब तो उनको पीटर विक ताप की एक जो मैंने उनके बारे में पता चलता है तो पीटर विक है वो तो मर चुका है और जो अपने पीछे काफी जादा प्रॉपर्टी टो ये जो दू भाईयों के नाम पर होने वाली है तो ये ये जो फ्रॉपर्ट है ये प्लैनिंक करते है कि वो उस प्रॉपर्टी पे कबजा कर लेंगे और ये जो दो लूट ले सारा पैसा उसलिए क्या करता है, मनी के लू़ कुलुपन और Sally Phelps के पास तो उनके फार्म में जाके पहुंचता है वहां पे उनके फार्म में ही जिम काम कर रहा था दर असल यह दोनों तो टॉम के अंकल एंड अंट है और टॉम वहां पे आने वाला था तो टॉम के वेट कर रहे थे तो जब हख आ वहां पे आता है तो वह हग को ही ट टॉम है वह अपने आपको टॉम का छोटा भाई सिड बताता है तो अब क्या होता है यह जो सिलास और सैली फेल्प से इतर असल बुरे नहीं थे यह अच्छे लोग थे यह जिम को उसके जो रियल ओनर है उसके पास रिटर्न करना चाहते थे लेकिन टॉम और हक मिलके जिम क फ्रीडम चाहते थे तो वह इसके प्लैन बनाते है किस तरीके से भागेंगे तो जब भागने का प्लैन जब एक्जिक्यूट करते है जब भागना शुरू करते तो टॉम के पैर में गोली लग जाती है और घायल हो जाता है टॉम हग तो डॉक्टर को बलाने के लिए फिर जाता है जिम को वो लोग भागने के लिए लेकिन नहीं भागता जिम के अंदर जो की उमेनिटी थी काइंडनेस थी वो टॉम के पास ही रुखता है उसकी मदद के लिए हाला कि अगर जिम वहाँ पे रुखता वो पकड़े जा सकता था है तो उसके पकड़े जाने की डर थ लेकिन फिर भी वो टॉम के पास रुखता है टॉम के मदद के लिए जो कि बाद में जब दोक्नर आता है इस चीज को अप्रिशेट भी करते हैं तो उसके बाद क्या होता है उसके बाद वहाँ पे आती है एंट आंट पॉली तो आंट पॉली के आने के बाद अब सब कुस ठी होते हैं आट पॉली बताती है कि मिस वाट्सन की डेथ हो चुकी है और इसको अपने वील में 아 जिम को आजाद कर दिया है कि उनके मरने के बाद उनके देद के बाद जिम अपनी फ्री operators जी सकता है तो यानि आजाद है अपनी लाइफ को जीने के लिए सिलास और सैली वो दोनों भी हक को सिविलाइस्ट लाइफ देना चाहते हैं लेकिन हक को तो सिविलाइस्ट लाइफ चाहिए ही नहीं तो इसलिए वो अपनी जर्णी एडवेंचरस जर्णी को फिर से शुरूर रखता है और आगे निकल जाता है तो अब जो इंपोर्टेंट पॉइंट से जो आपके लिए याद रखना जरूरी है वो है करेक्टराइजेशन ओफ हक एंड जिम तो हक एंड जिम का करेक्टर को आपको अच्छे से समझना जरूरी है हक जो है वो तो मस्त मॉला है बिल्कुल और जिम जादा एजुकेशन है नहीं लेकिन मोरैलिटी के मामले में यूमैनिटी के मामले में दोनों बहुत ही जादा सिविलाइजड सोसाइटी से तो आगे हैं दोनों को ही फ्रीडम चाहिए जिम को रेसीजम की वज़ए से अपने रेस की वज़ए से स्लेवरी से फ्रीडम चाहि अगर इवेंट्स को सर्फेस पे देखा जाए तो वह कॉमिकल लगेंगे लेकिन अगर उसके डीप मीनिंग को देखा जाए तो बहुत ही सीरियसनेस छुपी हुई है यानि कि सीरियसनेस और कॉमिक तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन हमें इस नोवल में देखने को मिलता है जो ह वह जो दो फ्रॉड जो उनको जरनी के दौरान मिले थे वह जिम को ब्लू पेंट कर देते हैं ताकि उसका ब्लैक रेस के बारे में पता न चले तो वह मजाग बना रहे होते हैं दिखने में कॉमिकल लेकिन हकिकत में अगर जिम के नजरिये से देखा जा तो कितनी सीरियसने कैसा है चितना धर्द है कितना पेन है और उसके लिए तो टॉचर रेजिम के लिए definitely और साथ ही अब जब ग्रेंजर फोड फैमिली और शिफट्सवन फैमली की बीवाद कर लेते हैं of चर्च पे जाते हैं लेकिन दोणों उसके बिलकुल आपंच जादा वाइलेंट उते हैं कि एक दूसरे को फूरी फैमली मार डालती है और उसके बाद इससे यूम इस तरीके जिम को तो slavery सफर करना ही पड़ता है अपने रेस की वज़े से रेसिसम की वज़े से slavery जिससे उसे freedom चाहिए और हक जो है उसको सब को सब्सक्राइब है और उसके बाद हम देखते हैं इंटलेक्शन और मोरल एजुकेशन हमें पता है हक जिम दोनों के पास ही एजुकेशन नहीं है दोनों ही इतने ज्यादा एडुकेटिड नहीं है लेकिन अगर morality की बात करी जाए है हक जो है शुरू शुरू में तो hesitate करता है क् उसको पता है कि जो religious belief है उसके अकॉर्डिंग जो slave है उसको अपने honor की बात माननी चाहिए तो slave को इस तरीके से भगाने में मदद नहीं करनी चाहिए हक को थोड़ी-थोड़ी civilized life की जैसे सोचता है लेकिन end में तो वो empathical feel करता है जिम के प्रती और इसलिए जिम का वो close friend भ भरी है तो दोनों में ही morality, kindness, humanity की बात करी जाए तो भरपूर है लेकिन यह जो civilized society है यह तो hypocritic है बिल्कुल तो यह हमारी next theme भी है hypocrisy of civilized society तो यह society अपने आपको तो उपर उपर से बहुत ही जादा gentle दिखाती है कि बहुत gentle है लेकिन हकिकत में बिल्कुल भी gentle नहीं है यह slavery जैसे human चीज को बिल्कुल सपोर्ट करती है और बिल्कुल भी है बस नाम की civilized है उसके बाद importance of river तो मिसिस सीपी रिवर के हम importance को कैसे भूल सकते सारे events जो है वो इसी river के लॉंग है इनकी journey भी इसी river पर ही है तो इसकी तो importance है तो यह आपको याद रखना है I hope आपको समझ मे आपको तो thank you